गुड इवनिंग आरीबडी आप सभी को जैस्री राम उब्देसाना की तरफ से वंदे मातरम भारत माता की जैस्री राम साथियों आप सभी को पता है कि कुछ समय से जो पाकिस्तानी थे ये एरपोर्ट पर पहुँचकर इन्होंने वीडियो बनाने का काम किया थेटिंग से जैने का काम किया ढराने का काम किया ख़ले आम थ्रेट्स दिए गई और मैंने ये कहा था कि हम हिंदूस्तानी हैं और अपने वजूद के लिए, अपने संस्कारों के लिए, अपने सम्मान के लिए आखरी दम तक लड़ते हैं, हम इनकी तरह चोर रास्ते से किसी कंट्री में परवेस नहीं करते हैं, हम आरे पास लेगली ओप्सन है, हर चीज हमारे पास है, हम उससे सामना करते हैं, मैंने नेट्रक है राश्ट भक्तों का समथ हिंदुस्तान में हर एक श्टेट में तो यह जरूरी है कि कुछ लोगों को गल्थ फहमी होती है यह इंटरनेशनल फोरम पर धंगाने का काम खुले आम करते हैं तो उनका मूत और जवाब दिया जाए और मूत और जवाब हम लेगली तो अचिना भाट्या, I am a practicing advocate here in UAE and India, I am from India. Mr. Updesh Rana, he is my client, he has approached me related to videography and threat at the airport. I received a complaint on 29th Jan from Mr. Rana and it was related to Mr. Shami Chaudhary who has actually threatened him and Mr. Updesh is exploring some legal options related to this and whether it is a small or a big threat or whatever, you cannot threat anyone related to life or beat him up or kill him. And it is very evident in the video which Shami Chaudhary has actually kind of taken it at the airport and clearly said and put it on social media and it is all over the social media. It clearly says that we are waiting for Updesh Rana to land at UAE and Shami Chaudhary Itisham Habib is his name and it is not only in one social media, Twitter it's there, it's there in, it's even floated in YouTube and other channels as well on social media. And I can show one of this which clearly says I am always ready. Shami Chaudhary mentioning, thanks a lot to Rana, ab wapis nahin jayega wo. It clearly pinpoints that there is something which is being planned for a client of mine that is Mr. Updesh Rana and he is on a clear threat. And for his life and his security, he is going to look at all the legal options. Additionally to that, in UAE such a kind of threat is not acceptable. Even the videography that is also at the airport which is not officially allowed. So I somewhere see a jail term, a longer jail term rather than just something that he'll just get one month or two months. It is going to be somewhere plus three years to ten years where he'll get a jail term. तो आप सभी ने वीडियो किलिप देखी होगी, अब पाकिस्तानी अपराधियों की नीद उड़ जाएगी. और पाकिस्तानीयों को इंगली समझ में नहीं आती लेकिन फिर भी दुबारा बोल देता हूँ, किसी से ट्रांसलेट करवा लेजेगा. और अब देखे क्या होता है, इंटरनेशनल एरपोर्ट से किसी को धमगाना, और कितने साल की सजा होती है, कितने साल की कैद होती है, अब पता चलेगा, बहुत मजाक में ले रहे थे, हमने इनकी सर्विस को हायर किया है, और बार-बार मैं कह रहा हूँ, मेसिज अंजना भाटिया, इस दा मोस्ट पावरफुल नेम इन दुबाई, पता कर लेना, कितने बड़े-बड़े केस सोल की हैं, पता कर लेना, हम छुपाते नहीं है कुछ, नाम सामने रख दिया, अब काम सामने रखेंगे, जिनोंने दुबाई के एरपोर्ट पर पहुँचकर, माल ने काटने की धमगी दी, वीडियो वारल किये यूटूब पर, निष्टा पर, फेस्बुक पर, अब पता चलेगा, मैंने कहा था, उन अपराधियों के लिए, कि जमीन कम पढ़ जाएगी, भागने के लिए जमीन नहीं मिलेगी, और फिर बदा रहा हूं, सीज मिसिज अंजना भाटिया, रूहें काप जाती हैं, रूहें, सीज सो पावर, अपराधियों में खोप, और उनके विवेक, उनका काम करने का तरीका, उनकी किरिया सहली, सभी कुछ देखने को बिलेगा, और एक-एक को नहीं छ होड़ा जाएगा, भाग ये जहां तक भागते हैं, अब पता चलेगा कि क्या होता है, बहुत बोलते थे ना, ये करा दिया, F.I.R. करा दी, वीडियो डाल दी, ये कर देंगे, वो कर देंगे, अब जवाब मिलेगा, सभी को जवाब मिलेगा, तो इंतजार कीजिए, नेक् आते हैं, अब चलते हैं, चाले फैक की जाएंगी, महरे नहीं, चाले फैक की जाएंगी, किसी के खिलाप, किसी इंटरनेसल एर्पोर्ट से किस तरीके से बोला जाता है, अब सिकाते हैं तुमें, जैसी राम, वंदे मात राम, भारत माता की जै, जै हिंदुस्तान